नमस्कार दोस्तों, आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे एक्सेल में Paste Special. कई टास्क आप Paste Special से बड़ी आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं, जानते हैं Paste Special को आप किस किस तरीके से यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे एक क्लास की शीट ली है, यहाँ पे स्टूडेंट नेम है, मार्क्स हैं इनके स्टूडेंट्स के, यहाँ पे टोटल एंड परसेंटेज। फ्रेंड्स, जैसे आप कॉपी पेस्ट करने के लिए पहले मैटर को सेलेक्ट करते हैं, इसी तरीके से Paste Special में भी आपको मैटर को सेलेक्ट करना होगा। तो हम पूरी शीट को सेलेक्ट कर लेते हैं और सिंपल करते हैं कॉपी और पेस्ट करते हैं। तो सिंपल पेस्ट आप इस तरीके से करते हैं। अब हम इसको Paste Special से आप किस तरीके से कर सकते हैं। फर्स्ट कॉपी है हमारे पास में ये, इसको हम पेस्ट करने के लिए राइट क्लिक करेंगे, Paste Special पे आएंगे तो Paste Special का डायलॉग बॉक्स हमारे पास में ओपन होगा। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे जिस तरीके से सिंपल पेस्ट होता है वही सिंपल पेस्ट यहाँ पे है। ऑल पे क्लिक करेंगे, ओके। तो जो हमारी सोर्स शीट थी वैसी की वैसी हमारे पास में वापस से एक शीट क्रिएट हो जाएगी। यहाँ पे स्टूडेंट के नेम फॉर्मूला बार में आप देखें तो यहाँ पे हमने कांस्टेंट अठहत्तर दिया हुआ है, यहाँ पे हमने टोटल लगाया हुआ है, तो ये फॉर्मूला शो कर रहा है आपको। कमेंट्स जो हैं कमेंट्स भी शो कर रहे हैं। अंडू करते हैं इसको। नेक्स्ट ऑप्शन से वापस से राइट क्लिक करेंगे, Paste Special. नेक्स्ट आता है हमारे पास में फॉर्मूलाज। फॉर्मूलाज पे क्लिक किया, ओके। फ्रेंड्स, अगर आप फॉर्मूला ऑप्शन को यूज करते हैं तो यहाँ पे सभी कुछ आपके पास में फॉर्मूला भी आ जाएंगे, वैल्यूज भी आ जाएगी और फॉर्मेटिंग नहीं आएगी। जैसा कि यहाँ पे बॉर्डर नहीं आ रहा है या बैकग्राउंड कलर नहीं आ रहा है, कमेंट्स भी नहीं आ रहे हैं। तो कंप्लीट फॉर्मेटिंग को छोड़ के बाकी की शीट आप कॉपी कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन वैल्यूज, वैल्यूज पे क्लिक किया, वैल्यूज के थ्रू वैल्यूज से हमको शीट पे जो दिखाई दे रही है सेम वो की वही वैल्यूज यहाँ पे आपके पास में शो हो जाएगी। यहाँ पे हमारे पास में फॉर्मूला नहीं आके, जैसे यहाँ पे हम देखें तो यहाँ पे सोर्स में हमारे को फॉर्मूला बार पे सोर्स में हमारे को इसका फॉर्मूला दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पे हमको फॉर्मूला नहीं दिखाई देके केवल वैल्यू दिखाई दे रही है। या टोटल में हम देखें तो टोटल में भी हमको वैल्यू दिखाई दे रही है। यहाँ पे भी आपके पास में फॉर्मेटिंग कॉपी नहीं होगी। नेक्स्ट ऑप्शन फॉर्मेट्स, अगर आप केवल शीट का फॉर्मेट कॉपी करना चाहते हैं, बाकी कोई भी वैल्यूज आपको नहीं चाहिए, तो आप इस तरीके से फॉर्मेटिंग के थ्रू केवल फॉर्मेटिंग शीट की जो है वो कॉपी कर सकते हैं। फॉर्मेटिंग यहाँ पे सेम है, जैसे कि यहाँ पे जो फॉन्ट साइज है फोर्टीन है, यहाँ पे भी फोर्टीन और बोल्ड नजर आ रहा है हमारे को।
शीट में से अगर हम केवल कमेंट्स कॉपी करना चाहें तो नेक्स्ट ऑप्शन आता है हमारे पास में कमेंट का। कमेंट पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे तो केवल जो कमेंट्स आपने शीट में डाले हुए हैं वो आपको शो होंगे। जैसे कि यहाँ पे हमको शो हो रहा है टोटल मार्क्स, यहाँ पे हमने कमेंट दिया है टोटल मार्क्स, या यहाँ पे दिया हुआ है परसेंटेज, परसेंटेज, गुड। इस तरीके से अगर आप शीट में से केवल कमेंट्स को कॉपी करना चाहें तो कमेंट्स को भी कॉपी कर सकते हैं। नेक्स्ट वैलिडेशन। वैलिडेशन से आप शीट में आपने जो वैलिडेशन लगाए हुए हैं उनको आप कॉपी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने लगाया हुआ है वैलिडेशन कि स्टूडेंट्स मार्क्स जो हैं वो जीरो से सौ के बीच में ही एंटर कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम मार्क्स हंड्रेड से ज़्यादा एंटर करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे ये the value you are entered is not valid ये मैसेज दे रहा है। या हम यहाँ पे माइनस में मार्क देते हैं तो भी ये वैलिड नहीं बता रहा है। मतलब यहाँ पे जो स्टूडेंट्स मार्क्स हैं इसमें हमने वैलिडेशन लगाया हो। तो आपको अगर केवल वैलिडेशन कॉपी करना है तो नेक्स्ट ऑप्शन आता है हमारे पास में वैलिडेशन का। केवल वैलिडेशन कॉपी करना है। जिन जिन सेल्स में वैलिडेशन आपने लगाया हुआ है वो वैलिडेशन कॉपी होगा। जैसे यहाँ पे अगर हम एंटर करने की कोशिश करते हैं ट्रिपल वन तो हमारे पास में not valid का मैसेज आता है, या तो फ्रेंड्स इससे आप वैलिडेशन केवल कॉपी कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है paste special all using source theme. जैसा सोर्स है सेम वैसा ही वैसा कॉपी आपका क्रिएट कर देगा। सोर्स में जिस तरीके से आपने कमेंट डाला हुआ है या फॉर्मेटिंग है या जो हमारे पास में फॉर्मूले हमने ऐड किए हुए हैं वो same as it is source की कॉपी क्रिएट होगी। Next paste special all except borders, borders छोड़ के बाकी सभी तरीके की फॉर्मेटिंग आपके पास में कॉपी हो जाएगी। यहाँ पे बॉर्डर्स नहीं आई है, बाकी सभी तरीके की फॉर्मेटिंग आ गई है। फॉर्मूला भी शो कर रहा है, कमेंट भी शो कर रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं paste special column width. Column width के लिए कॉलम विड्थ फ्रेंड्स हम इधर समझते हैं, हमने यहाँ से किया और यहाँ पे जो कॉलम की विड्थ है, इधर कॉलम की विड्थ देख रहे हैं आप, इधर कॉलम की विड्थ देख रहे हैं, तो हम इसको यहाँ पे पेस्ट करते हैं, Paste special column width. तो जो कॉलम विड्थ हमारी यहाँ पे दी हुई है सेम वो की वही कॉलम विड्थ आपकी इस जगह कॉपी और पेस्ट हो जाएंगी।
जैसे यहाँ पे कॉलम विड्थ तेईस पॉइंट दो नौ और लास्ट कॉलम पे हम देखते हैं तेईस पॉइंट दो नौ। मतलब फ्रेंड्स, अगर आप कॉलम की विड्थ केवल कॉपी करना चाहें तो आप इस ऑप्शन से कॉलम की विड्थ कॉपी कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है Paste Special में formulas and number formats, okay करते हैं। इस फीचर से आपके पास में वैल्यूज आ जाएंगी, जो वैल्यू आपने कांस्टेंट डाली हुई है फॉर्मूला बार पे आप देख सकते हैं वैल्यूज आ रही है, और जो फॉर्मूला आपने दिया हुआ है वो फॉर्मूला भी यहाँ पे आपके डिस्प्ले हो रहे हैं। मतलब वैल्यूज और फॉर्मूला आपको अगर कॉपी पेस्ट करना है केवल फॉर्मेटिंग के अंदर, तो आप इस फीचर से कर सकते हैं। अंडू करते हैं और लास्ट इसका जस्ट अपोजिट, वापस Paste Special, और यहाँ पे आप वैल्यूज एंड नंबर फॉर्मेट के थ्रू ले सकते हैं। इसमें आपके पास में केवल वैल्यूज आएगी। जैसे यहाँ पे छियासठ हमारे को फ्लैश हो रहा है, फॉर्मूला बार में हमारे को शो हो रहा है फॉर्मूला, लेकिन यहाँ पे आपको शो होंगे केवल वैल्यूज, सभी कांस्टेंट वैल्यूज आपको शो हो रही है। फ्रेंड्स, Paste Special से आप बेसिक कैलकुलेशंस भी कर सकते हैं। तो बेसिक कैलकुलेशंस हम किस तरीके से करेंगे? बेसिक कैलकुलेशन को हम एक एग्जांपल से समझ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमें सभी स्टूडेंट्स को टेन मार्क्स बोनस में देना है, तो सभी जो टोटल है उसमें हमको टेन मार्क्स ऐड करने हैं। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, दस लिखा हमने, इसको हम कॉपी करेंगे और ऐड हमारे को करना है इन टोटल्स पे। तो इन सेल्स को हम सेलेक्ट कर लेंगे और राइट क्लिक करेंगे Paste Special. तो यहाँ पे ऑपरेशंस में हमारे को मिलता है, अभी नन पे है, यहाँ पे हमको करना है ऐड, दस नंबर हमको हर एक टोटल में ऐड करना है। ओके किया तो यहाँ पे आप देखेंगे टू ज़ीरो एट और फॉर्मूला बार में हम देखें तो यहाँ पे प्लस टेन, मतलब इन तीनों सेल्स का टोटल करने के बाद में दस मार्क्स यहाँ पे या दस नंबर यहाँ पे ऐड हो गए हैं सभी में। नेक्स्ट, अगर आप सब्ट्रैक्ट करना चाहें, घटाना चाहें, उसके लिए भी सेम प्रोसेस रहेगा। दस मार्क्स सपोज हमको इन सभी टोटल्स में से सब्ट्रैक्ट करना है, घटाना है, तो हमने इसको कॉपी किया टेन मार्क्स को और सेलेक्ट किया, इन टोटल में से हमको माइनस करना है, राइट क्लिक Paste Special और यहाँ पे ले लिया हमने सब्ट्रैक्ट, ओके। तो सभी सेल्स में से आपके दस को माइनस कर देगा। जैसे फॉर्मूला बार पे हम देख सकते हैं सम हुआ है बी टू से डी टू तक का और उसके बाद में दस माइनस हुआ है। अंडू करते हैं। नेक्स्ट मल्टीप्लिकेशन अगर आपको करना है मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं। सेम इसको हमने कॉपी किया और सेलेक्ट किया, राइट क्लिक Paste Special और मल्टीप्लिकेशन, ओके। तो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। जैसा कि फॉर्मूला बार पे आप देख सकते हैं सभी सेल्स जो हैं टेन से मल्टीप्लाई हो रहे हैं। और लास्ट डिवीजन आता है, कॉपी करेंगे, सेल्स को सेलेक्ट करेंगे, इनको डिवाइड करना है आपको और Paste Special लेके यहाँ पे दे देंगे हम डिवाइड बाय। तो जो टोटल वैल्यूज हमारी आ रही है उसको ये टेन से डिवाइड कर देगा। फ्रेंड्स Paste Special में ही एक फीचर आता है ट्रांसपोज का। ट्रांसपोज के थ्रू आप रोज को कॉलम में और कॉलम्स को रोज में कन्वर्ट कर सकते हैं। ट्रांसपोज करने के लिए सेलेक्ट किया हमने शीट को और इसको कॉपी किया। ट्रांसपोज यहां से करना चाहते हैं हम, आउटपुट हमको यहां पे चाहिए, राइट क्लिक और Paste Special और यहां पे दे देते हैं हम ट्रांसपोज, चेकबॉक्स पे क्लिक करते हैं, ओके। स्टूडेंट नेम हमारे पास में रोज में थे तो वो कॉलम्स में आ गए और जो वैल्यूज हमारे पास में कॉलम्स में थी वो वैल्यूज हमारे पास में रोज में आ गई है। जैसे कि एवा के मैथ्स में अठहत्तर, साइंस में उनसठ, इंग्लिश में इकसठ और टोटल आ गया था एवा का एक सौ अट्ठानवे और परसेंटेज ऑफ मार्क्स हो गए थे छियासठ। इस फीचर को हम कहते हैं ट्रांसपोज। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में आपने सीखा एक्सेल में Paste Special आप किस तरीके से यूज कर सकते हैं या क्या क्या बेनिफिट्स हैं Paste Special को यूज करने का। आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय।